इस वीडियो में हम भगवान राम की 14 साल की वनवास यात्रा को मैप के द्वारा जानेंगे श्रीराम की वनवास यात्रा आयुद्य से शिरु हुई जहां उनका जन्म हुआ था आयोध्या से निकल कर श्री राम, लक्षमन और माता सीता गंगा नदी के तट पर पहुँचे। निशाद राजगू, निशाद समराज्ये के शाशक थे। श्री राम के अनुरोद करने पर निशाद राज ने अपने नाव में तीनों को गंगा नदी के दक्षिनी तट पर पहुँचा दिया जिसके बाद श्री राम, लक्षमन और माता सीता प्रियाग राज के तरिवेनी संगम पर पहुँचे जहां उनकी मुलाकात रिशी भारदवाजी से हुई, रिशी भारदवाजी ने उन्हें चित्रकूट की और जाने की सला दी चित्रकूट गया है जहां भरत श्री राम को वापस आयोध्या चलने के लिए मनाने आये थे जिसके बाद वो दंडक वन पहुँचे जहां उन्होंने अपने वनवास के दस साल वैतीत किये फिर वे महरास्टर के पंच वटी पहुचते हैं, यही वो जगए है जहां रावण ने माता सीता का चल से हरन किया था सीता माता को बचाने के लिए जटाईयों ने रावण का पीछा किया, लेकिन आंदर परदेश के लेपाक्षी में रावण ने जटाईयों का वद कर दिया फिर श्री राम माता सीता को ढूंडते हुए करनाटक के किश्किंदा पहुचे और यही पर श्री राम ने बाली का वद किया और सुग्रीव और हनुमान जी की साहिता के साथ वानर सेना को तयार किया वानर सिनातो तमिल लाड़ू में रामेश्वरम पहुँचे जहां भगवान श्री राम ने युद से पहले शिवलिंग को स्थापित किया फिर राम सेतु पुलका निर्मान कर लंका पर आक्रमन कर दिया फिर जिसके बाद भगवान श्री राम ने प्रमस्तर से रावन का बत गिया और माता सिता को भी छुडाया